हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ जिसका सब्जेक्ट है mathematics, इसकी वर्कशीट नंबर 77 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 28 January 2022। तो आज की वर्कशीट में भी मीन निकालना सीखेंगे। जैसे लास्ट वर्कशीट में हमने डायरेक्ट मेथड किया था ना, आज हम सेकंड वाला मेथड करने वाले हैं, एज्यूम मीन मेथड। ये हमने इस चैप्टर की जब फर्स्ट वर्कशीट आई थी तब हमने इसका फॉर्मूला जाना था। तो मैंने आप लोगों को बोला था कि जब हम क्वेश्चंस करेंगे तभी इस फॉर्मूले को समझाऊंगी कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए एक बार बस फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। ये आपके पास मीन निकालने का तरीका है जब आपसे बोले एज्यूम मीन मेथड से निकालो, ठीक है। आप जानते हैं इसको कैसे अप्लाई करना है। देखो एग्जाम्पल से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल दे रखा है आपको, the following table gives information about the marks obtained by 110 student in an examination. आपको यहाँ पर क्लास और फ्रीक्वेंसी दे रखी है। ये आपको इन्फॉर्मेशन किसकी दे रखी है, जो मार्क्स आए हैं बच्चों के। कितने बच्चे हैं, 110 बच्चे हैं। इसका मतलब ये वाला टोटल तो आपको मिल गया 110 है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वैसे ही कॉलम्स बनाने हैं, क्लास सी आई बनानी है, एफ आई आपको दे रखी है। तो पहला स्टेप आपका होता था एक्स आई निकालना। वो कैसे निकालते थे, इन दोनों को प्लस करके 2 से डिवाइड करते थे। तो 10 को 2 से डिवाइड करोगे 5 आएगा, इन दोनों को प्लस करोगे 30, 30 को 2 से डिवाइड करोगे 15 आएगा, इन दोनों को प्लस करोगे 50, 50 को 2 से डिवाइड करोगे 25 आएगा। ऐसे कर करके आपने एक्स आई निकाल ली। यहाँ तक तो सेम वही स्टेप है जो हमने डायरेक्ट मेथड में सीखा। अब आपको क्या करना है, इसमें एक ए लेना है जिसको बोलते हैं एज्यूम्ड मीन। तो मिड वैल्यू लेते हैं ज़्यादातर। तो आप देख रहे हो 25 जो है बीच का नंबर है, इसके ऊपर भी दो नंबर है और इसके नीचे भी दो नंबर है, तो ये मिड वैल्यू हो गई। तो ये ले लो 25, ये आपके पास आ गया ए। क्लियर। तो इसमें आपको ये ए पता चल गया फॉर्मूले में क्या होता है, एज्यूम्ड मीन, ठीक है। अब बात आती है डी आई क्या है, तो डी आई कैसे निकलती है, वो निकलती है एक्स आई माइनस ए से, ऐसे निकलती है। तो एक्स आई आपको पता ही है 5, 15, 25, 35 और 45 है। इसमें से ए को, जो ए आपने माना है, ए आपने यहाँ 25 माना है, उसको माइनस करते रहो, ठीक है। तो देखो एक्स आई है 5, 5 में से 25 माइनस करोगे तो माइनस का 20 आएगा। ये मत सोचना माइनस में क्यों आ रहा है, जो वैल्यू आएगी वही लिखनी है, माइनस में आएगी तो माइनस में, प्लस में आएगी तो प्लस में, ठीक है। अब 15 में से 25 को माइनस करोगे तो माइनस टेन आएगा, 25 में से 25 को माइनस करोगे 0 आएगा, 35, 35 में से 25 को माइनस करोगे 10 आएगा, 45 में से 25 को माइनस करोगे 20 आएगा। निकल गया। ये है आपकी डी आई जिस पे मैं गोला लगा रही हूँ, साइन के साथ लेना है, ठीक है। अब एफ आई डी आई तो निकाल ही लोगे, इन दोनों कॉलम्स को इंटू कर दो। 12 को माइनस ट्वेंटी से इंटू किया माइनस टू फोर्टी, ट्वेंटी एट को माइनस टेन से इंटू किया माइनस टू एटी, थर्टी टू को जीरो से इंटू किया जीरो, ट्वेंटी फाइव को टेन से इंटू किया टू फिफ्टी, थर्टीन को ट्वेंटी से इंटू किया टू सिक्सटी, ठीक है। इन दोनों को प्लस कर लो, जो आंसर आया उसमें से इन दोनों को माइनस कर दो तो आपके पास 10 आ जाएगा, वो भी माइनस का। क्लियर है। अब फॉर्मूला था आपके पास A plus summation F I D I upon में समेशन एफ आई। ए आपने कितना माना 25 प्लस यहाँ पर आएगा माइनस टेन और यहाँ पर आएगा 110, ठीक है। तो हम इसे लिख सकते हैं 25 माइनस टेन अपॉन में 110, इसको इससे कट कर दिया, ठीक है। अब बेस सेम किया तो 25।
25 को क्या करो, 11 से इंटू कर देते हैं बेस सेम करने के लिए। तो 25 को जब हम 11 से इंटू करेंगे तो 275 आएगा आपके पास, ठीक है। तो 275 माइनस वन अपॉन में 11, तो 274 अपॉन 11, ये आपके पास मीन आ गया। आप चाहो तो इसे डेसिमल फॉर्म में भी निकाल सकते हो। क्लियर? चलिए दो क्वेश्चंस दिए वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर आपसे क्या कह रहे हैं, the table below shows the daily expenditure on food of 25 household in a locality, find the mean daily expenditure on food by assume mean method. आपको यहाँ पर डेली एक्सपेंडिचर दे रखा है जो खाने पे खर्चा होता है 25 हाउस होल्ड का, ठीक है। आपको मीन निकालना है, तो ये आपके पास सी आई हो जाएगी और ये आपके पास एफ आई हो जाएगी, ठीक है। ये तो 25 टोटल गिवन ही है इसका, तो करेंगे कैसे इसको, देखो यहाँ पर, तो पहले इसका टोटल ही लिख देते हैं 25। तो सबसे पहली बात तो हमें एक्स आई निकालना पड़ेगा। तो 100 में हम क्या करेंगे, 150 को प्लस कर देंगे 250 और उसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो 125 आ जाएगा, ठीक है। फिर 150 में क्या करेंगे, 200 को प्लस कर देंगे 350, 2 से डिवाइड करेंगे तो 175 आ जाएगा। आप देख रहे हो इनके बीच में 50-50 का गैप है, तो इसमें भी 50-50 का ही है। अब डायरेक्ट प्लस करते रहो, 150 175 में 50 प्लस किया 225 आ जाएगा। अब इसमें 50 को प्लस करेंगे तो 275 आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें 50 को प्लस करेंगे तो कितना, 325 आ जाएगा। एक्स आई आ गया। अब बीच की एक वैल्यू को क्या करो, ए मान लो, तो मुझे बीच की वैल्यू 225 दिख रही है, तो ये मैंने क्या किया, ए मान लिया। क्लियर है। अब डी आई निकालने के लिए क्या करना है, एक्स आई माइनस ए, तो पहले एक्स आई लेना है, तो इसका मतलब 125 पहले रखना है, माइनस का 225 करना है। मैं यहाँ साथ साथ लिखती जा रही हूँ, 125 में से 225 माइनस करना है तो माइनस का 100 आएगा, ठीक है। देन 175 में से 225 माइनस करना है, गलती से भी 225 पहले मत रखिएगा, गलत हो जाएगा नहीं तो, ठीक है। अब माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का 50 आ जाएगा। अब 225 में से ही 225 को माइनस करोगे तो 0 आ जाएगा। 275 में से आप 225 को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, 50 आ जाएगा। 325 में से आप क्या करोगे, 275 को माइनस करोगे, ठीक है। तो 275 को माइनस करोगे किसमें से, 325 में से, 225 को, सॉरी 225 को माइनस करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा, ठीक है। अब F I D I into करते हैं, 4 को माइनस हंड्रेड से इंटू करेंगे तो माइनस का 400 आएगा। ये कैलकुलेशन आपको रफ वर्क में करनी है, मैंने आपको इसलिए दिखाई ताकि कोई भी डाउट ना हो, ये पता चल जाए कि कैसे माइनस करना है, ठीक है। अब 5 को माइनस फिफ्टी से करेंगे तो माइनस का 250 आएगा, 12 को 0 से करेंगे 0 आएगा, 2 को 50 से करेंगे 100 आएगा, 2 को 100 से करेंगे 200 आएगा, ठीक है। अब देखो प्लस वाले इन दोनों को प्लस करेंगे तो 300 आएगा। अब 400 और 250 को भी प्लस कर लेते हैं क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, ये प्लस का है, अब माइनस का साइन लगेगा 650 इन दोनों को करके, ठीक है। आंसर माइनस में आएगा क्योंकि माइनस वाला नंबर बड़ा है। 650 में से 300 को माइनस कर देते हैं तो 350 मेरा यहाँ पर आ गया।
क्लियर है यहाँ तक? अब क्या करना है, एक्स बार ए की जगह मैंने क्या लिखा टू टू फाइव, क्योंकि मैंने वही लिया था, plus summation F I D I है माइनस का थ्री फिफ्टी और समेशन एफ एफ आई है आपके पास ट्वेंटी फाइव। क्लियर है यहाँ तक? अब एक्स बार ऐसे ही रहने दो, ये टू टू फाइव ऐसे ही रहने दो, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। आप चाहो तो थ्री फिफ्टी को डायरेक्ट ट्वेंटी फाइव से कट कर सकते हो यहाँ पर, तो फोर्टीन आ जाएगा, तो माइनस का फोर्टीन। अब इसको क्या करो, टू टू फाइव में से माइनस कर दो, तो माइनस का टू वन वन, ये आपका आंसर। आपको मीन निकालना था, निकल गया। क्लियर? चलिए एक और क्वेश्चन दे रखा है आपको, find the mean of the following data by assume mean method. वही सी आई और एफ आई दे रखी है, आपको क्या करना है, मीन निकालना है। तो देखो कैसे निकालेंगे यहाँ पर, सबसे पहली बात तो एक्स आई निकालनी पड़ेगी, तो 50 में 150 प्लस करेंगे 200, 200 को 2 से डिवाइड करेंगे 100 आ जाएगा। ठीक है, 150 में 250 को प्लस करेंगे 400, 2 से डिवाइड करेंगे तो 200 आ जाएगा। 100 100 का गैप है, अब मैं डायरेक्ट लिख देती हूँ, 300 आएगा इसके बीच में, 400, 500 और 600 आएगा। ठीक है, इन सब का टोटल चाहिए मुझे, सेवन प्लस फाइव कितना होता है, ट्वेल्व होता है आपके पास, ट्वेल्व में सिक्सटीन को प्लस करोगे तो ट्वेंटी एट आएगा, ट्वेंटी एट में ट्वेल्व को प्लस करोगे फोर्टी और फोर्टी में फाइव को प्लस कर दो फोर्टी फाइव आ जाएगा। ठीक है, अब डी आई निकालना है तो बीच का नंबर लेना है। तो देखो अब आप बीच का कोई भी एक नंबर ले सकते हो। आप देखो ध्यान से, यहाँ पर बीच में दो नंबर है, ये दोनों, तो कौन सा ले, तो कोई सा भी एक ले लो। मैंने यहाँ पर फोर हंड्रेड ले लिया, इसको मैंने ए माना है। बहुत स्लाइटली फर्क आएगा अगर आप थ्री हंड्रेड लोगे तो लास्ट में आंसर में। ठीक है, अब डी आई निकालते हैं, हंड्रेड में से फोर हंड्रेड जाएगा तो माइनस का थ्री हंड्रेड, हंड्रेड में से टू, टू हंड्रेड में से फोर हंड्रेड को माइनस करेंगे तो माइनस का टू हंड्रेड बचेगा, थ्री हंड्रेड में से फोर हंड्रेड को माइनस करेंगे तो माइनस का हंड्रेड, फोर हंड्रेड में से फोर हंड्रेड को माइनस करेंगे जीरो, फाइव हंड्रेड में से फोर हंड्रेड माइनस करेंगे तो हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड में से फोर हंड्रेड माइनस करेंगे तो टू हंड्रेड। ठीक है, एफ आई डी आई निकालते हैं, इसको इस वाले से इंटू करना है तो सेवन इंटू में माइनस का थ्री हंड्रेड माइनस का twenty one hundred, five into में माइनस का टू हंड्रेड माइनस का थाउजेंड आ जाएगा, सिक्सटीन इंटू में हंड्रेड माइनस का सिक्सटीन हंड्रेड, ये जीरो रहेगा, टू इंटू में हंड्रेड कितना आ जाएगा टू हंड्रेड, थ्री इंटू में टू हंड्रेड कितना आ जाएगा यहाँ पर सिक्स हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, अब इसका टोटल चाहिएगा, आप इन सबको ना कॉलम में डालिएगा, प्रॉपरली लाइंस ड्रॉ कीजिएगा पेंसिल और स्केल से, प्रॉपर कॉलम बनाइएगा। इन दोनों को प्लस करती हूँ तो मेरा आंसर आएगा एट हंड्रेड, इन तीनों को भी प्लस कर लेती हूँ पर माइनस में आएगा आंसर तो, तो ट्वेंटी वन हंड्रेड में जब मैं थाउजेंड को प्लस करूँगी तो थर्टी वन हंड्रेड आएगा, उसमें जब मैं सिक्सटीन हंड्रेड को प्लस करूँगी तो माइनस का फोर्टी सेवन हंड्रेड आएगा। अब माइनस के फोर्टी सेवन हंड्रेड में से एट हंड्रेड को माइनस कर देते हैं तो थर्टी नाइन हंड्रेड माइनस का आ जाएगा। ठीक है, एक ही जगह आपने लिया था यहाँ पर फोर हंड्रेड, वो लिख दिया, यहाँ पर था माइनस का थर्टी नाइन हंड्रेड और यहाँ पर है आपके पास समेशन एफ आई है फोर्टी फाइव।
ठीक है, 3900 को डायरेक्ट 45 से अगर हम कट करें तो नहीं होगा, ये पॉइंट में आएगा, तो आप इसे छोड़ दो। 400 माइनस का 3900 अपॉन में 45 ले लो। इसके नीचे कुछ नहीं है, 1 लगा दिया, बेस सेम कर लेते हैं, यहाँ 45 हो जाएगा। 400 को क्या करते हैं, 45 से इंटू करते हैं तो आपके पास आ जाएगा 18,000 माइनस का 3900। ठीक है, अब आप क्या करोगे, 18,000 में से 3900 को माइनस कर दो तो आपका आ जाएगा यहाँ पर 14100 अपॉन में कितना आ जाएगा 45। बस डिवाइड कर दो, आपका आंसर पॉइंट में आएगा 313.333 आ रहा है। तो अगर आप इसको अप्रॉक्स में लिखना चाहो तो 313.4 लिख दो। क्लियर? तो ये थी आपके पास आज की वर्कशीट जो हमारी कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वर्कशीट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.